नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। चिलचिलाती धूप और तपिश भरी गर्मी से बहुत जल्द आपको राहत मिलने वाली है। मौसम विभाग द्वारा आ, मौसम अपडेट भी जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग द्वारा अगर patna मौसम विज्ञान केंद्र की बात करें तो कह दिया गया है कि चार पाँच दिन के भीतर मानसून की एंट्री bihar में हो जाएगी। खासकर राजधानी patna की बात करें तो लोग जिस तरीके से गर्मी से बेहाल हैं, गर्मी से परेशान हैं, उन्हें इस गर्मी से राहत मिल जाएगी। गर्मी की वजह से bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आपदा प्रबंधन विभाग को भी अलर्ट कर दिया है, कह दिया है कि कभी भी बिजली नहीं कटनी चाहिए, बिजली की कटौती नहीं होनी चाहिए। इतना ही नहीं, पानी का टैंकर्स जो है वो समय-समय पर मौजूद रहने चाहिए। साथ ही साथ bihar के तमाम स्कूलों को बंद कर दिया गया है, कोचिंग संस्थानें जो हैं वो बंद हैं। अब ऐसे में लोगों को बस एक खबर की इंतजार है कि आखिरकार bihar में मानसून की एंट्री कब होगी। तो बताएं तो 16 से 18 तारीख के बीच, यानी 16 से 18 जून के बीच में मानसून की एंट्री हो जाएगी। और क्या कुछ अपडेट patna मौसम विज्ञान केंद्र की तरफ से दिया गया है, मौसम वैज्ञानिक केंद्र वैज्ञानिक जो है वो क्या कहते हैं। तो अगर बात करें आईएमडी की, यानी भारतीय मौसम विभाग की, तो यहाँ से ये सूचना जारी की गई है। ये बुलेटिन के अनुसार 11 जून के बाद से मानसून लगभग आगे नहीं बढ़ा है। आईएमडी ने शुक्रवार को बताया कि मानसून उत्तर की ओर से नवसारी, जलगांव, अमरावती, चंद्रपुर, बीजापुर, सुकमा, मलकानगिरी, विजयनगर और इस्लामपुर से होकर गुजर रहा है। इससे पहले भी मौसम विभाग ने मानसून को लेकर अपडेट दिया था। आईएमडी ने अगले दो सप्ताह के लिए अपने निर्धारित पूर्वानुमान में कहा था कि इस मानसून ऋतु के पहले 12 दिनों से देश भर में हुई कुल बारिश सामान्य से 4% कम रही तथा उत्तर पश्चिमी भारत में तिरपन प्रतिशत कम बारिश हुई। इसकी प्रमुख वजह यह है कि मानसून बेहद धीमी गति से आगे बढ़ रहा है। बता दें तो हालांकि अब आईएमडी ने शुक्रवार को अपने बुलेटिन में कहा कि मानसून अगले चार से पाँच दिनों के दौरान महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तटीय आंध्र प्रदेश, उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी, पश्चिम बंगाल के गंगा के मैदानी इलाकों के कुछ हिस्सों की ओर बढ़ेगा। इसके अलावे ऊपर जो है हिमालयी पश्चिम बंगाल के शेष हिस्सों और bihar के कुछ हिस्सों में भी दक्षिण पश्चिम मानसून के आगे बढ़ने के लिए परिस्थितियां अनुकूल बताई जा रही है। मौसम विभाग ये भी की तरफ से ये भी कहा गया है कि अगले चार से पाँच दिनों के दौरान उप हिमालयी पश्चिम बंगाल, सिक्किम और पूर्वोत्तर भारत में भारी से बहुत भारी वर्षा और कुछ स्थानों पर अत्यधिक भारी भारी वर्षा जारी रहने की संभावना है। बताएं तो आईएमडी ने चेतावनी भी दी है कि भारत के उत्तरी भागों में अगले चार से पाँच दिनों तक लू से लेकर भीषण लू की स्थिति जारी रहने की संभावना है। वहीं स्काईमेट वेदर के उपाध्यक्ष जलवायु और मौसम विज्ञानी महेश पलावत ने कहा कि अगले तीन चार दिनों तक मानसून की कमजोर रहने की उम्मीद है। एक बार जब यह गति पकड़ लेगा तो यह पश्चिम बंगाल, झारखंड आदि की ओर से बढ़ सकता है, लेकिन इसके बाद ये हिमालय की तराई की ओर बढ़ेगा और महीने के अंत में दिल्ली, हरियाणा तथा पड़ोसी क्षेत्रों में दस्तक देगा। पलावत ने कहा कि पश्चिमी हवाएं बहुत तेज है, वे नम पूर्वी हवाओं को उत्तर पश्चिमी राज्यों में प्रवेश नहीं करने दे रही है। जब तक हवा की दिशा नहीं बदलती तब तक यहाँ मानसून की शुरुआत नहीं होगी। तो देखिए आईएमडी की तरफ से यानी भारतीय मौसम विभाग की तरफ से ये जो है ये अपडेट जारी कर दी गई है, मौसम बुलेटिन जारी की गई है और इसमें कहा गया है कि अगले चार से पाँच दिनों के भीतर भीतर जो है मानसून की एंट्री हो जाएगी। सिर्फ bihar ही नहीं, पूरे देश के लोग, पूरे देश के लोग जो है वो गर्मी से, भीषण गर्मी से परेशान हैं। ये तपिश भरी गर्मी, चिलचिलाती धूप, सुबह गर्म हवाएं, दोपहर में लू, रात में भी गर्म हवाएं, सिर्फ एसी के भीतर ही लोगों को ठंडक मिल रही है, बावजूद इसके बाहर निकलने के बाद तपिश भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। और इस बीच अगर राहत की खबर की बात करें और Weather Update की बात करें तो 16 से 18 तारीख तक यानी 16 से 18 जून तक मानसून की एंट्री हो जाएगी। झमाझम बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिल जाएगी। फिलहाल इस Weather Alert में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.